नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 26 मार्च 2021 के डेली एडिटोरियल डिस्कशन में आपका स्वागत है। तो भाई आज केवल चार इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स पब्लिश हुए हैं और चार के चार ही मैं आपके साथ बात करूंगा। पहला एडिटोरियल है इलेक्टोरल बॉन्ड से रिलेटेड। इलेक्टोरल बॉन्ड्स में क्या खामियां हैं? रिसेंटली ही सुप्रीम कोर्ट ने एक पिटीशन को एंटरटेन किया है with respect to electoral bonds. आपको पता है कि बहुत से स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली और यूनियन टेरिटरीज में इलेक्शंस होने वाले हैं साथ में, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे इलेक्टोरल बॉन्ड्स पे ध्यान तो आएगा ही, क्योंकि उनके थ्रू ही सरकारों, पॉलिटिकल पार्टीज के पास फंडिंग आती है। तो यहाँ पे जो ऑथर हैं वो बोल रहे हैं कि जो इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम है इसने डिसप्रोपोर्शनेटली अफेक्ट किया है अभी की सेंटर की रूलिंग पार्टी को, यानी भारतीय जनता पार्टी को। गौतम भाटिया जी का ये बोलना है कि कैसे ये इलेक्टोरल बॉन्ड्स हमारी डेमोक्रेसी को नुकसान पहुंचा रहे हैं, कैसे ये सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी को फायदा पहुंचा रहे हैं और बाकी पॉलिटिकल पार्टी को डिसएडवांटेज पहुंचा रहे हैं, और कैसे अगर इस इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को रोकना है तो केवल सुप्रीम कोर्ट या जुडिशरी एक जरिया है जिसके थ्रू रोका जा सकता है। तो जो ऑब्जर्वेशन है यहाँ पे गौतम भाटिया जी की, इनको देखेंगे। इसके रिस्पेक्ट में जो मैंने और वीडियोस बना रखी हैं इलेक्टोरल बॉन्ड्स की, उनका रेफरेंस भी मैं आपको दूंगा। फिर यहाँ पे बात होगी आपकी India-Bangladesh टाइज के बारे में। पिछले 50 सालों में India-Bangladesh टाइज कैसे रहे हैं इसके बारे में बात हो रही है। देखिए 1971 में बांग्लादेश बना था, उसको पाकिस्तान से आज़ादी मिली थी। 50 साल बीत चुके हैं, 50वीं आप कह सकते हो वर्षगांठ है बांग्लादेश की आज़ादी की। ऐसे समय पे हमारे नरेंद्र मोदी जी भी बांग्लादेश जाएंगे। तो यहाँ पे India-Bangladesh के रिलेशनशिप की क्या हिस्ट्री रही है और इसका क्या पोटेंशियल है उसके बारे में बात की जाएगी। क्या क्या फ्लॉज आ रहे हैं, क्या क्या मुसीबतें आ रही हैं, क्या क्या पोटेंशियल है, क्या क्या अच्छी अच्छी चीजें हुई हैं, उसका एक छोटा सा ब्यौरा दिया गया है। नेक्स्ट है भाई an unequal providence. Recently finance bill 2021 parliament के थ्रू पास हो गया। इसके थ्रू 127 अमेंडमेंट्स आए हैं, लेकिन एक अमेंडमेंट था जिसको पहले काफी क्रिटिसाइज किया गया था, वो ये था कि अगर आपने प्रोविडेंट फंड में पैसा कंट्रीब्यूट किया है 2.5 लाख रुपए से ज्यादा, तो 2.5 लाख रुपए से ज्यादा अगर आपने पैसा प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूट किया है तो उससे आपकी जो टैक्स, जो उससे जो आपकी इनकम होगी ना, उसके ऊपर टैक्स लगाया जाएगा। समझिए बात को। अब तक क्या था कि आप अगर अपने पीएफ में पैसा डाल रहे हो तो इनकम नॉन टैक्सेबल थी। अब अगर आप अपने पीएफ में पैसा डाल रहे हो और एक साल में 2.5 लाख रुपया से ज्यादा डाल रहे हो तो आपकी उस पीएफ की कमाई के ऊपर सरकार टैक्स लगा सकती है। अब यहां पे ये जो स्कीम लेके आई गई है इसमें क्या प्रॉब्लम्स हैं, पहले की स्कीम से क्या अलग है, और ये जो पर्टिकुलर स्कीम है ये बहुत छोटे से सीनियर गवर्नमेंट सर्वेंट्स के तबके को बेनिफिट पहुंचाती है, बाकी सबको नुकसान पहुंचाती है। तो इस स्कीम के क्या फाइनल न्यूएंसेस हैं, कैसे ये गलत है, ठीक है, कैसे आप देखो कि पीएफ में अगर आप साल में डेढ़ लाख रुपए तक डालो तो आपको टैक्स एग्जेम्पशन केवल डेढ़ लाख तक की इन्वेस्टमेंट में मिलेगा, लेकिन ढाई लाख से ज्यादा अगर आपने इन्वेस्ट कर दिया और उसके ऊपर अगर आपको टैक्स मतलब इनकम हुई तो उस इनकम पे आपको टैक्स देना पड़ेगा। मतलब कि ढाई लाख रुपए तक ही मैक्सिमम अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखी है तो उसकी टैक्स इनकम पे आप, उसकी इनकम पे आपको टैक्स नहीं पड़ेगा। अगर ढाई लाख से ज्यादा इन्वेस्ट कर रखा है आपने पीएफ पे, जो भी इनकम होगी उसके पे आपको टैक्स भरना पड़ेगा। और अगर आपको टैक्स एग्जेम्प्ट करना है अपनी कमाई को तो आप डेढ़ लाख रुपए तक प्रोविडेंट फंड में डाल सकते हो, टैक्स नहीं लगाया जाएगा। तो प्रोविडेंट फंड में डेढ़ लाख रुपए डाल रहे हो, टैक्स नहीं लगाया जाएगा। डेढ़ लाख से ऊपर लगाओगे, जितना भी डेढ़ लाख से ऊपर एक्स्ट्रा डालोगे उसके ऊपर टैक्स काट सकती सरकार, उस पर टैक्स डिडक्टेबल नहीं है। ढाई लाख रुपए तक इन्वेस्ट कर रखे हैं तो उस इन्वेस्टमेंट पे जो इनकम आ रही है उस पर सरकार टैक्स नहीं लगाएगी। बट ढाई लाख से ज्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं पीएफ में तो उस पर जो टैक्स इनकम आएगी उस पर सरकार, उससे जो इनकम आएगी उस पर सरकार टैक्स लगा सकती है। तो इस आर्टिकल को देखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे बोला जा रहा है कि सेकेंड फेज आ गया है हमारा कोरोना का वैक्सीनेशन का। और जैसा कि आपको पता है कि पहले एक शर्त थी कि जो लोग 45 साल से ऊपर हैं और जिनको कुछ बीमारियां हैं उनको ही वैक्सीनेशन दी जाएगी। अब हर वो इंसान जो कि 45 साल से ऊपर है उसको वैक्सीनेशन दी जा सकती है। उसकी एक वजह यह भी बताई जा रही है, रिसेंटली आपने सुना है इंडिया में कोरोना के केसेस बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं, एकदम से स्पाइक हुआ है कोरोना का। शायद दो दिन पहले तो एक दिन में 47,000 कोरोना केसेस पहुंच गए थे, जबकि इस साल में ज्यादातर केसेस पर डे 20,000 से कम ही रहे हैं। तो यहाँ पे जब एक स्पाइक देखा जा रहा है कोरोना में तो सरकार की तरफ से स्टेप आया कि हाँ भाई कोमॉर्बिडिटी की जरूरत नहीं है, जो भी 45 साल से ज्यादा की उम्र का है वो कोरोना की वैक्सीन ले सकता है। तो वैक्सीन के प्रोसेस को तेजी से आगे बढ़ाने के लिए क्या-क्या सरकार कर सकती है उसके बारे में यहाँ पे बात करी गई है। सरकार ने अब तक वैक्सीनेशन में जो कुछ भी किया है उसमें क्या गलत है उसके बारे में बात की गई है, तो इसको देखेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया कर दीजिए। इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया बिल्कुल कर दीजिए। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं। मेरे चैनल Harshit Dwivedi Education के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, वहां पे आपको एनसीईआरटी 6 से लेकर 12 तक की video science, polity, history, economy, geography की, लक्ष्मीकांत की पॉलिटी, स्पेक्ट्रम की मॉडर्न हिस्ट्री, सतीश चंद्रा की मिडवल हिस्ट्री, रमेश सिंह की इकोनॉमिक्स की वीडियोस बन रही हैं। ठीक है, लक्ष्मीकांत और Spectrum modern history most important part already complete हो चुका है। एनवायरमेंट इकोलॉजी की भी सीरीज है, तो अगर आप से को इन सब चीज़ों से फायदा हो रहा है तो आप ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हैं। Insta पे फॉलो कर लीजिए, जब भी मौका मिलेगा आपसे बात करूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए इस लेक्चर की पीडीएफ के लिए, और मैं जो बाकी current affairs के लेक्चर्स बनाता हूं उनकी पीडीएफ के लिए और नोटिफिकेशंस के लिए, चूंकि ऑब्वियस ही बात है यूट्यूब सारी नोटिफिकेशन नहीं भेजता है।
तो here is why electoral bond scheme must go. यहाँ पे ऑथर बोल रहे हैं कि क्यों इलेक्टोरल बॉन्ड इस स्कीम का जाना जरूरी है, क्योंकि ये बेसिक टेनेट्स को वॉयलेट करता है हमारे देश की डेमोक्रेसी की। एक सिटीजन का, एक वोटर का अधिकार रहता है कि उसको सब कुछ पता हो। ये सब कुछ पता होने का जो अधिकार है वो यहाँ पे वॉयलेट हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट में इसके रिस्पेक्ट में क्या हुआ, देखिए 24 मार्च को सुप्रीम कोर्ट में एक हियरिंग हुई, ठीक है, और सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम पे अपने ऑर्डर्स को रिजर्व कर दिया। कहने का मतलब यह है कि इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम लागू होनी चाहिए या लागू नहीं होनी चाहिए, अभी जो 7 लेजिस्लेटिव असेंबली और यूनियन टेरिटरीज में इलेक्शन हो रहे हैं उससे पहले। तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी के लिए रिजर्व किया। रिजर्व करने का मतलब क्या है कि अभी सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर और सुनवाई करेगा। सुनवाई करने के बाद मोस्ट प्रोबेबली सुप्रीम कोर्ट एक रिटर्न ऑर्डर पास करेगा कि हाँ भाई क्या सही है क्या गलत है। अब पिछले 3 सालों में बोला जा रहा है कि जो इलेक्टोरल बॉन्ड की स्कीम आई है, this is the dominant and most important method of political party funding. India में पॉलिटिकल पार्टीज के पास जो भी फंडिंग आ रही है मेनली इलेक्टोरल बॉन्ड से आ रही है। और जो डिजाइन है और जो ऑपरेशन है इस इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम का, ये एक तो लिमिटलेस, दूसरा एनोनिमस। कहने का मतलब है कि एक पॉलिटिकल पार्टी के पास जितने चाहे उतने पैसे आ सकते हैं, दूसरा एक पॉलिटिकल पार्टी के पास जो भी पैसा आएगा वो एनोनिमस होगा। मतलब कौन सा कॉर्पोरेट ग्रुप पॉलिटिकल पार्टी को फंडिंग कर रहा है ये पता नहीं चल पाएगा। अब ये दो चीजें बड़ी गलत बताई जा रही हैं। एक तो पॉलिटिकल पार्टीज के पास अनलिमिटेड पैसा आना, ये गलत है। दूसरा पैसा कहां से आना ये पता नहीं चलना, ये गलत है। They are deeply destructive of democracy and they violate the core principles of Indian constitution, ये बात बोली जा रही है और ये कहीं ना कहीं सही भी है। अगर आप बात करो डेमोक्रेसी की इंडिया में, डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है? डेमोक्रेसी का मतलब ये होता है कि सिटीजन्स जाएंगे, अपने वोट कास्ट करेंगे उन लोगों के लिए जिनको वो चुन के लोकसभा में लेके आना चाहते हैं। जो लोग को चुन के वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में लेके आए हैं, वो लोग राज्यसभा मेंबर्स को भेजते हैं। तो यहाँ पे लोग जब किसी पर्टिकुलर पर्सन के लिए वोट डाल रहे हैं तो उस पर्सन के क्रेडेंशियल के बारे में पता होना चाहिए। अब आज की डेट में इंडिविजुअल लोगों के साथ साथ पॉलिटिकल पार्टी के लिए भी वोट्स पड़ते हैं, तो पॉलिटिकल पार्टी के बारे में पता होना चाहिए। लेकिन यहाँ पॉलिटिकल पार्टी के पास कितना पैसा आ रहा है इलेक्टोरल बॉन्ड से, ये नहीं पता है। And that is why this piece of legislation is actually very problematic. ये बात यहाँ पे बोली जा रही है। दुनिया भर में जो डेमोक्रेटिक सोसाइटीज हैं, अगर आप उनको देखो तो ये बात प्रूव कर दी गई है कि बियॉन्ड डाउट पैसा जो है वो चलता है। देखिए क्या लिखा हुआ है, across democratic societies and through time, मतलब पहले के समय पे भी और डेमोक्रेटिक सोसाइटीज में ये प्रूव हो चुका है कि money is most effective way of buying policy, of engaging in regulatory capture and of skewing playing field in one's own favour. मतलब कि पैसे के दम पे आप गवर्नमेंट को बोल सकते हो कि क्या पॉलिसी बनानी है, पैसे के दम पे जो भी रेगुलेटरी आर्किटेक्चर है उसको आप बदल सकते हो, उसको आप अपने फेवर में घुमा सकते हो। मतलब लेवल प्लेइंग फील्ड को आप सबवर्ट कर सकते हो और यहाँ पे ये होने के चांसेस हैं। क्यों क्यों होने के चांसेस हैं? उसका रीजन ये है कि भाई पता नहीं चल रहा है कि पैसा आ कहां से रहा है। अब मान लीजिए किसी बड़े कॉर्पोरेट हाउस ने किसी पॉलिटिकल पार्टी को पैसा दिया और वो पॉलिटिकल पार्टी कोई ऐसी पॉलिसी बना रही है जो उस बड़े हाउस के फेवर में है। अब ये बात अगर लोगों को पता चलेगी तो लोग अगली बार वोट डाल के किसी और पॉलिटिकल पार्टी को जिता सकते हैं। लेकिन जब लोगों को पता ही नहीं चला कि कौन से कॉर्पोरेट हाउस ने किस पॉलिटिकल पार्टी को कितना पैसा दिया, तो लोग क्या कर लेंगे। यहां पे अगर आपको बातें ना समझ में आ रही हो दोस्तों, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप दो वीडियोस जरूर देख लो जो कि मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे बना रखी है। What are electoral bonds and how they promote political corruption, इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखी। इस वीडियो में भी मैं समझाऊंगा हल्के फुल्के nuances of electoral bonds, but बहुत डिटेल में अगर आप इलेक्टोरल बॉन्ड्स के बारे में जानना चाहते हो इस पर्टिकुलर वीडियो को देख लीजिए। एक और वीडियो मैंने लक्ष्मीकांत समझाते वक्त समझा रखी थी, cash limits of 2000 for donations in India and electoral bonds for voting in India, और क्या एक्सपेंडिचर लिमिट्स हैं लोकसभा की और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की। तो ये वीडियो भी कहीं ना कहीं आपको काम आएगी। ठीक है भाई, तो क्या बोला जा रहा है यहाँ पे? बोला ये जा रहा है कि अगर किसी डेमोक्रेसी को एग्जिस्ट करना है, थ्राइव करना है, तो पॉलिटिक्स में पैसे का रोल कम होना चाहिए। ठीक है भाई, चलिए कोई बात नहीं। लेकिन क्या इंडिया में पॉलिटिक्स में पैसे का रोल कम हो रहा है? नहीं हो रहा है। इलेक्टोरल बॉन्ड्स के दम पे क्या हो रहा है? देखिए, सिटीजन्स डार्क में है। सिटीजन्स किस बारे में डार्क में है? Source of money. Political parties के पास पैसा कहां से आ रहा है ये हमारे देश के नागरिकों को नहीं पता चलता है। It is then impossible to ever know or assess whether a government policy is nothing more than a quid pro quo for funders. मतलब गवर्नमेंट को किसी पॉलिटिकल पार्टी ने, सॉरी, पॉलिटिकल पार्टी को किसी कॉर्पोरेट ग्रुप ने पैसा दिया, उस कॉर्पोरेट ग्रुप के फेवर में क्विड प्रो क्यो में उस पॉलिटिकल पार्टी की सरकार ने कोई पॉलिसी बनाई। क्या कभी भी हमारे देश में वोट डालने वाले लोग ये जान पाएंगे? ऑब्वियस सी बात है, नहीं जान पाएंगे। हमारी सुप्रीम कोर्ट ने बहुत लंबे समय से बोला है कि भाई इलेक्शंस के रिस्पेक्ट में राइट टू नो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर right to freedom of expression, कहने का मतलब यह है वोट डालने का अधिकार क्या है? Right to freedom of expression. और जब आपने वोट डाला तो आपने किसके दम पे डाला? जो इंफॉर्मेशन आपको पता है। इंफॉर्मेशन अगर आपसे छुपा ली गई तो आपके फंडामेंटल राइट्स यहाँ पे वॉयलेट हो रहे हैं। और ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स हैं ये हमारे सिटीजन्स और वोटर्स से नॉलेज छुपा के, इंफॉर्मेशन छुपा के हमारे डेमोक्रेसी के फंडामेंटल टेनेट्स को वायलेट कर रहे हैं। और इसकी बचाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? सुप्रीम कोर्ट की। बट सुप्रीम कोर्ट बचा पा रहा है? अभी तक के लिए तो नहीं बचा पा रहा है। ठीक है, अब आप बात करो क्या सारी कंट्रीज में ऐसा होता है? सारी डेमोक्रेटिक कंट्रीज में, केवल इंडिया में ही प्रॉब्लम है? देखिए, जो दुनिया भर के एडवांस्ड और डेवलप्ड कंट्रीज हैं वहां पे इलेक्शंस को पब्लिकली फंड किया जाता है, मतलब टैक्स के पैसे से इलेक्शन की फंडिंग होती है। अभी इंडिया में इतनी गरीबी है कि टैक्स के पैसे से अगर इलेक्शन की फंडिंग होने लगी तो बवाल मच जाएगा। जो सरकार इस नियम कानून को लेके आएगी वो उसी दिन गिर जाएगी।
तो यहाँ पे क्या किया गया है, अच्छा एडवांस कंट्रीज में जब टैक्स के पैसे को इस्तेमाल करके फंडिंग की जाती है ना, तो जो फंडिंग है वो एक अप्रोप्रिएट वे में होती है, सबके सामने होती है। तो अगर बीजेपी को जितना पैसा मिलेगा उसके प्रपोर्शन को कांग्रेस को मिलेगा, उसके प्रपोर्शन में तृणमूल कांग्रेस को मिलेगा, बीजू जनता दल को मिलेगा, समाजवादी पार्टी को मिलेगा, मतलब अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज को अपनी अपनी पोल परफॉर्मेंस के हिसाब से पैसा मिलेगा। ठीक है भाई, कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि ये फेयर है, लोगों को सामने सामने दिख रहा है कि पॉलिटिकल पार्टी को कितना पैसा मिल रहा है, कहां से मिल रहा है। लेकिन यहां पे इलेक्टोरल बॉन्ड्स में प्रॉब्लम ये है कि पहली बात तो ये नहीं पता चल रहा है कि पॉलिटिकल पार्टीज को पैसा कहां से मिल रहा है, दूसरा ये नहीं पता चल रहा है कि कितना मिल रहा है। इसलिए वो देश जहां पे पब्लिकली इलेक्शंस को फंड नहीं किया जाता, वहां पे जितना भी पॉलिटिकल पार्टी खर्चा कर रही है इलेक्शंस में, उसके ऊपर एक लिमिट लगाई जाती है। और हमारे देश में भी पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर कि आप लोकसभा की कॉन्स्टिट्यूएंसी में और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की कॉन्स्टिट्यूएंसी में मैक्सिमम कितना पैसा खर्च कर सकते हो, इसके ऊपर लिमिट लगाई गई है। ठीक है, तो प्रॉब्लम यहाँ पे ये है, पहली बात तो इलेक्टोरल फंडिंग बॉन्ड स्कीम ने सारी लिमिट्स हटा दी है। अब समझिए बात को, इंडिया में अभी भी रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के अंदर जो भी आपकी लोकसभा की कॉन्स्टिट्यूएंसी है और जो भी आपकी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की कॉन्स्टिट्यूएंसी है, वहां पे लिमिट लगी हुई है। लेकिन इलेक्टोरल बॉन्ड के अंदर एक पॉलिटिकल पार्टी को कितना पैसा मिला, इसके ऊपर कोई भी लिमिट नहीं है। और ऑब्वियस सी बात है, जब हमको ये पता ही नहीं है कि एक पॉलिटिकल पार्टी को कितना पैसा मिला, तो उस पॉलिटिकल पार्टी ने अपना पैसा कैसे खत्म किया ये भी हमें नहीं पता चल पाएगा। तो जो वेल रिसोर्स्ड कॉर्पोरेशंस हैं वो बहुत सारा पैसा खत्म करके पॉलिटिकल पार्टीज को खरीद सकती हैं, और यहां पे बी आर अंबेडकर साहब का कहा हुआ एक सिद्धांत वायलेट हो जाएगा। अंबेडकर साहब ने क्या बोला कि भाई हमारे देश में हर पर्सन को वोट डालने का अधिकार है। अभी किसी एक पर्सन ने वोट डाला तो उसकी वोट की वैल्यू क्या हो गई, एक हो गई। अब कोई बड़ा कॉर्पोरेशन है, उस बड़े कॉर्पोरेशन के जो मल्टीनेशनल स्टाफ है वो भी वोट डालेंगे, उनकी वोट की वैल्यू भी एक है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि वो अपने पैसे के दम पे अगर पॉलिसी चेंजेस अपने फेवर में कर सकते हैं तो उनकी एक वोट की वैल्यू बहुत ज्यादा हो जाएगी गरीब आदमी या एक आम आदमी के वोट से। मतलब अंबेडकर साहब का जो हमारे बाबा साहब का सिद्धांत था कि भाई एक वोट की वैल्यू भी बराबर होगी पूरे देश में, वो सिद्धांत यहाँ पे वायलेट हो रहा है। क्योंकि कुछ लोग अपने पैसों के दम पे अपने हिसाब की पॉलिसीज बनवा के वन वोट वन वैल्यू के सिद्धांत को यहाँ पे वायलेट कर देंगे। तो बेसिकली जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स हैं ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स को वायलेट कर रहे हैं। दूसरी बात, ये कुछ और गलत चीजें कर रहे हैं। क्योंकि सारी की सारी funding State Bank of India के थ्रू जा रही है, तो कोई भी ऐसा कॉर्पोरेट जो कि अपोजिशन पार्टी को अगर फंडिंग देता है तो रूलिंग पार्टी को पता चल जाएगा। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया सरकारी बैंक है, तो अगर सरकार को पता करना हो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से कि भैया कौन सा electoral bond opposition political party को मिला, तो तुरंत पता कर लेगी सरकार।
तो यहाँ पे वो कॉर्पोरेशन जो कि अपोजिशन की पॉलिटिकल पार्टीज को सपोर्ट कर रहे हैं, कहीं ना कहीं सरकार उनसे बदला निकाल सकती है। और हमारी इस सरकार के अगेंस्ट अक्सर कर ये इल्जाम लगाया जाता है कि ये इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जैसे एनआईए, सीबीआई, इन सब का इस्तेमाल करती है अपने पॉलिटिकल पर्पसेस को मीट करने के लिए। ये सब बातें यहाँ पे गौतम भाटिया साहब रूलिंग पार्टी के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं। और यहाँ पे साफ-साफ बोल रहे हैं गौतम भाटिया साहब कि पिछले तीन सालों में जब ये इलेक्टोरल बॉन्ड की स्कीम लागू हुई है, ऑब्वियस सी बात है इसका सबसे ज्यादा फायदा किसको गया होगा? भारतीय जनता पार्टी को गया होगा। कितना गया ये किसी को नहीं पता। अब सरकार का भी पॉइंट सुनते हैं। सरकार ने जब इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम लेके आई तो सरकार ने क्या बोला कि भाई हम ब्लैक मनी के फ्लो को रोकना चाहते हैं। ठीक है भाई, सरकार ने बोला ब्लैक मनी का फ्लो रुक जाएगा। कैसे रुक जाएगा? तो भाई आप इलेक्टोरल बॉन्ड को कैश से नहीं खरीद सकते, आप अपने अकाउंट के थ्रू पेमेंट करके खरीद सकते हो, ये सरकार ने बोला। लेकिन यहाँ पे लॉजिक क्या है? लॉजिक ये है, नितिन सेठी जर्नलिस्ट का नाम लिया गया और गौतम भाटिया साहब भी ये लॉजिक दे रहे हैं कि भाई आप ब्लैक मनी को फ्लो को रोकना चाहते हो, ठीक है, आप ऑनलाइन पेमेंट करा रहे हो, ठीक है, लेकिन आप सोर्स क्यों छुपा रहे हो? अगर किसी बड़ी कॉर्पोरेशन ने ऑनलाइन पेमेंट करके आपको पॉलिटिकल पार्टी को पैसा दिया है तो आप बता दो ना पब्लिक को कि भाई पैसा कहां से आ रहा है। आप उसके सोर्स को क्यों छुपा रहे हो, उसको एनोनिमस क्यों कर रहे हो? दिस इज द प्रॉब्लम. ये प्रॉब्लम यहां पे बताई जा रही है। मतलब ठीक है, आप ऑनलाइन पेमेंट करवा रहे हो, कैश को एलिमिनेट कर रहे हो, सही बात है, ठीक है भाई। आप बैंक के थ्रू बैंकिंग सिस्टम में पैसा लेके आ रहे हो तो ब्लैक मनी एलिमिनेट हो रहा है, पैरेलल इकोनॉमी एलिमिनेट हो रही है, सही बात है। लेकिन पैसा कहां से आ रहा है ये भी लोगों को बता दो, सब कुछ जस्टिफाइड हो जाएगा। वो सरकार नहीं बताना चाहती और उस एनोनिमिटी के चलते लिमिटलेस ट्रांजैक्शंस होते हैं, सिटीजन्स को पता ही नहीं चलता है कि हो क्या रहा है। अच्छा, एक बात और बताई जा रही है, कल की डेट में चीजें पब्लिक भी कर दी जाएंगी ना, तो ये पैसा पॉलिटिकल पार्टीज के पास सीधे सीधे नहीं आ रहा होगा किसी कॉर्पोरेट ग्रुप से। अगर किसी बड़े कॉर्पोरेट ग्रुप को पार्टी को पैसा देना है तो पहले बड़ी कॉर्पोरेट ग्रुप कोई एक शेल कंपनी बनाएगा, उस शेल कंपनी के थ्रू पॉलिटिकल पार्टी के पास पैसा आएगा, ताकि कल की डेट में ये नाम रिलीज भी होते हैं तो ये नाम शेल कंपनी के रिलीज होंगे, ना कि उस ओरिजिनल कॉर्पोरेट ग्रुप के जिसने पैसा दिया। समझ गया आप बात को? तो ये सब बातें यहां पे बोली जा रही हैं। प्लस ये भी बोला गया कि भाई जो पैसा है पॉलिटिकल पार्टीज के बाद वो फॉरेन सोर्सेज के थ्रू भी आ सकता है। अभी फॉरेन सोर्सेज के थ्रू पैसा आने के लिए आपने फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट में अमेंडमेंट कर दिया, इलेक्टोरल बॉन्ड्स को उसको वहां से स्किप कर दिया, अब आप फॉरेन से भी पैसा मंगा सकते हो। तो फॉरेन से पैसा इंडिया में कौन सा आ रहा है, कितना आ रहा है, किस बेसिस पे आ रहा है, इसके बारे में लोगों को कोई जानकारी है ही नहीं। तो कहीं ना कहीं गलतियां हमने यहाँ पे देखी इलेक्टोरल बॉन्ड्स की, जो गौतम भाटिया साहब बता रहे हैं। अब यहाँ पे कोर्ट का क्या रोल हो जाता है? कोर्ट का रोल ये हो जाता है कि भाई कहीं ना कहीं अगर हमारा संविधान वायलेट हो रहा है तो उसके रिस्पेक्ट में आप अपनी रूलिंग दो। संविधान यहाँ पे वायलेट हो रहा है क्योंकि लोगों का फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन वायलेट हो रहा है। कैसे? लोग वोट डालते हैं, किसके बोस पे बेसिस पे वोट डालते हैं कि उनके पास इंफॉर्मेशन है, इंफॉर्मेशन यहाँ पे छुपाई जा रही है। भाई पैसा पॉलिटिकल पार्टी के पास कितना आ रहा है, ये एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, लोगों के पास इंफॉर्मेशन नहीं है।
At the same time Gautam Bhatia साहब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की बुराई भी कर रहे हैं। गौतम भाटिया साहब बोल रहे हैं कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने 2018 से इस इलेक्टोरल बॉन्ड वाले केस को लिमिटेड रख रखा है, कोई प्रॉपर डिसीजन आ नहीं रहा। ये electoral bond case multi party democracy को वायलेट कर रहे हैं। कैसे? एक पॉलिटिकल पार्टी इस इलेक्टोरल बॉन्ड के सिस्टम का गलत तरीके से फायदा उठा रही है, डिसप्रोपोर्शनेट तरीके से फायदा उठा रही है, तो ये मल्टी पार्टी डेमोक्रेसी जो है इंडिया, उसके सिद्धांत के अगेंस्ट भी जाता है। तो इन सब बेसिस पे यहाँ पे इलेक्टोरल बॉन्ड की स्कीम को क्रिटिसाइज किया गया। जो मैंने रेफरेंस वीडियोस दिए उनको भी देख लोगे तो चीजें थोड़ी ज्यादा क्लियर हो जाएंगी। अब बात करते हैं removing the wedges in India Bangladesh ties. Small but important steps can put an end to long standing issues in a relationship that is gradually coming of age. India Bangladesh ties की बात की जाए तो 50 साल से इंडिया और बांग्लादेश की दोस्ती है। इंडिया ने बहुत सा पॉलिटिकल, डिप्लोमेटिक, मिलिट्री और ह्यूमैनिटेरियन सपोर्ट दिया है। किसको? बांग्लादेश को। इनफैक्ट बांग्लादेश की लिबरेशन वॉर को करा के बांग्लादेश को इंडिपेंडेंस दिलाने में इंडिया का बहुत बड़ा रोल है। अगर इंडिया ने उस समय बांग्लादेश की मदद नहीं की होती, आज बांग्लादेश एक आजाद कंट्री नहीं होता। लगभग 3900 भारतीय सोल्जर्स ने शहीदी दी, अपनी जान दी, तब जाके बांग्लादेश को आजादी मिल पाई। 10 मिलियन बांग्लादेशी रेफ्यूजीज ने उस समय पे, लगभग 1 करोड़ बांग्लादेशी ने उस समय पे इंडिया में शरण ली, क्योंकि हालात काफी खराब थे उस समय पे ईस्ट पाकिस्तान में, जो कि बाद में बांग्लादेश बना। जब इंडिपेंडेंस मिल गई बांग्लादेश को, उसके बाद इंडिया और बांग्लादेश के रिश्ते बहुत ट्यूमुल्टस रहे, कभी अच्छे कभी बुरे। और ये किस बात पे डिपेंड किया? ये इस बात पे डिपेंड किया कि बांग्लादेश में सरकार किसकी है। तो जब तक प्रेसिडेंट शेख मुजीबुर रहमान, जिन्होंने बांग्लादेश बनाया था, तब तक, जब तक ये जिंदा थे तब तक रिलेशंस इंडिया बांग्लादेश के बहुत अच्छे रहे। 15 अगस्त 1975 को जब इनका असैसिनेशन हो गया, इनको मार दिया गया, उसके बाद भाई मिलिट्री रूल आ गया बांग्लादेश में। जनरल जियाउर रहमान ताकत में रहे, प्रेसिडेंट बने रहे, इनको भी असैसिनेट कर दिया गया 1981 में। उसके बाद भी रिश्ते कुछ खास बहुत अच्छे हुए नहीं, क्योंकि 1982 से लेके 1991 तक एक मिलिट्री लेड गवर्नमेंट थी जनरल एच एम इरशाद के अंदर, और एक मिलिट्री लेड गवर्नमेंट की एक डेमोक्रेसी के साथ अच्छी दोस्ती हो जाए ये पॉसिबल ही नहीं है। 1991 के बाद जब बांग्लादेश में पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी आई है, उसके बाद से रिश्ते कभी अच्छे कभी बुरे, बट ज्यादातर अच्छे ही रहे। अगर आप बात करो तो लास्ट डिकेड में जो इंडिया बांग्लादेश के रिलेशंस रहे हैं, वार्म अप हुए, एक नया एरा ऑफ कोऑपरेशन शुरू हुआ है। नहीं, पहले हिस्टोरिकल और कल्चरल टाइज तो थे ही थे, ट्रेड भी शुरू हुआ, कनेक्टिविटी भी शुरू हुआ, एनर्जी कोऑपरेशन भी शुरू हुआ और कहीं ना कहीं डिफेंस कोऑपरेशन भी यहाँ पे शुरू हुआ है। अब रिसेंटली क्या-क्या चीजें अच्छी हुई हैं। इंडिया और बांग्लादेश ने 2015 में साइन किया लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट। ये एक बहुत बड़ा इशू था और बहुत लंबे समय से एक पेंडिंग इशू था इंडिया बांग्लादेश के बीच में। इस लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट को साइन करके इन्होंने इनक्लेव्स को आप कह सकते हो स्वैप किया था। कुछ इनक्लेव्स बांग्लादेश के थे जो इंडिया की साइड पे थे, कुछ इनक्लेव्स इंडिया की साइड पे थे जो बांग्लादेश की साइड पे थे। तो लैंड बॉर्डर के हिसाब से इंडिया वाले इनक्लेव्स जो कि बांग्लादेश के थे वो इंडिया में आ गए और बांग्लादेश वाले इनक्लेव्स जो कि इंडिया की तरफ थे वो बांग्लादेश से चले गए। मतलब समझिए बात को, ये देखिए बाउंड्री है, मान लीजिए इधर बांग्लादेश है, इधर इंडिया है। अभी बांग्लादेश का एक इनक्लेव इंडिया की साइड है, ठीक है, यहाँ मान लीजिए कुछ लोग रहते हैं, और इंडिया का एक इनक्लेव बांग्लादेश की साइड है। तो अब प्रॉब्लम हो गई ना, इंडिया वाले इनक्लेव में जो आदमी रह रहा है वो भाई बांग्लादेश में रह रहा है बट है इंडियन। बांग्लादेश वाला जो इनक्लेव इंडियन साइड पे वो बांग्लादेशी बट इंडिया में रह रहा है। तो इन इनक्लेव्स को एक्सचेंज किया गया। ये वाला जो इनक्लेव था बांग्लादेश ने बोला आप रखो, ये वाला जो इनक्लेव था बांग्लादेश ने बोला इंडिया तुम रखो, समझ गए। तो मतलब बांग्लादेश के लैंड बॉर्डर की तरफ जो इनक्लेव्स थे वो उनको दे दिए गए, इंडिया के लैंड बॉर्डर की तरफ जो इनक्लेव्स थे वो इंडिया को दे दिए गए। इससे कुछ स्क्वायर किलोमीटर की टेरिटरी का इंडिया को नुकसान हुआ था, बट एक बहुत बड़ा इशू रिजॉल्व हो गया था यहाँ पे। और इनक्लेव्स में रहने वाले लोगों को ये ऑप्शन भी दिया गया था कि भाई आप कौन से देश के नागरिक बनना चाहते हो। ये एक बहुत बड़ा इशू था जो कि 1971 से चला आ रहा था, फाइनली ये 2015 में सॉल्व हुआ। फिर आप देखो बांग्लादेशी सरकार ने भी भारत से रिश्ते अच्छे करने के लिए कुछ चीजें की, खासकर उनकी जो करंट प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना, उन्होंने एंटी इंडिया इंसर्जेंसी एलिमेंट्स को अपनी तरफ पे कम किया है। कहीं ना कहीं इंडिया और बांग्लादेश एक ऐसा बॉर्डर बन के आया है इस रीजन में जो कि बहुत पीसफुल है। आप इंडिया के नॉर्दर्न बॉर्डर्स को देख लीजिए, देख लीजिए भाई पाकिस्तान के साथ लाइन ऑफ कंट्रोल है वो कितनी ज्यादा आप कह सकते हो अनस्टेबल रहती है। इंडिया चाइना के साथ जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वो कहीं ना कहीं बहुत लंबे समय तक स्टेबल रही है, लेकिन पिछले साल अप्रैल मई से लगभग जो प्रॉब्लम शुरू हुई, कितनी बड़ी प्रॉब्लम हो गई, बीस जहां जवान हमारे गलवान वैली में शहीद हो गए, तो ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम है। मतलब कहीं ना कहीं चाइना और पाकिस्तान के बॉर्डर पे हमको अपने बहुत सारे रिसोर्सेज डिप्लॉय करने पड़ते हैं। अच्छी बात यह है कि बांग्लादेश के बॉर्डर पे हमारी सरकार को ज्यादा रिसोर्सेज डिप्लॉय नहीं करने पड़ रहे हैं। इसकी एक वजह यह भी है कि बांग्लादेश की सरकार की तरफ से ये एंटी इंसर्जेंसी वाला एलिमेंट हटाने की बात की गई है। ठीक है, आज की डेट में बांग्लादेश और इंडिया के जो अच्छे रिश्ते हैं ये इसकी एक वजह है। उसके बाद बात की जाए तो Bangladesh is one of the India's biggest trading partner. अगर आप फाइनेंशियल ईयर 2018-19 की बात करो, ठीक है, साउथ एशिया में बांग्लादेश और इंडिया के ट्रेड की, तो भाई इंडिया ने बांग्लादेश को एक्सपोर्ट किया 9.21 बिलियन डॉलर्स की गुड्स और बांग्लादेश से इंडिया ने इंपोर्ट किया 1.04 बिलियन डॉलर के गुड्स। बांग्लादेश के ऐसे बहुत से प्रोडक्ट्स हैं जिनको इंडिया में ड्यूटी फ्री एक्सेस मिलता है, मतलब जब वो इंडिया में आते हैं तो उनके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगाई जाती है या इंपोर्ट ड्यूटी कम लगाई जाती है। फिर क्या बोला जा रहा है, अगर इंडिया की तरफ से नॉन टैरिफ बैरियर्स हटा दिए गए, यानी इंपोर्ट ड्यूटी के अलावा जो बाकी प्रकार के बैरियर्स होते हैं, जैसे क्वांटिटेटिव बैरियर्स हो जाते हैं, क्वालिटी बेस्ड बैरियर्स हो जाते हैं, इस प्रकार के बैरियर्स अगर इंडिया की तरफ से हटा दिए जाए तो बांग्लादेश से और सामान इंडिया के अंदर इंपोर्ट हो सकता है। फिर डेवलपमेंट के फ्रंट में बात की जाए तो भी इंडिया बांग्लादेश के रिश्ते अच्छे हैं। पिछले कुछ सालों में आप देखोगे तो इंडिया ने बांग्लादेश को 8 बिलियन डॉलर्स की लाइन ऑफ क्रेडिट दी है। लाइन ऑफ क्रेडिट का मतलब क्या होता है? लाइन ऑफ क्रेडिट मतलब एक बड़ा फंड, उस फंड से एक सरकार पैसा निकाल सकती है। ऑब्वियसली बात है उस पैसे के ऊपर उस सरकार को टैक्स देना पड़ेगा।
तो 8 बिलियन डॉलर्स की लाइन ऑफ क्रेडिट दी है इंडिया ने किसको? बांग्लादेश को। इस लाइन ऑफ क्रेडिट को इस्तेमाल करके बांग्लादेश अपनी तरफ पे रोड्स, रेलवेज, ब्रिजेस और पोर्ट्स बनवा सकता है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम है। देखिए, ये जो 8 बिलियन डॉलर्स की लाइन ऑफ क्रेडिट दी गई, ये तीन फेजेस में दी गई। पहले फेजेस में जो लाइन ऑफ क्रेडिट दी गई वो 800 मिलियन डॉलर्स की है। प्रॉब्लम ये है कि 2019 तक, 2011 से लेकर 2019 तक पहले 800, पहले 8 सालों में इस 800 मिलियन लाइन ऑफ क्रेडिट में से सिर्फ केवल 51% यूज किया गया। सोचिए, भारत ने बांग्लादेश को 8 बिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन ऑफ क्रेडिट दे रखा है, लेकिन इस 8 बिलियन डॉलर में से 800 मिलियन डॉलर का भी आधा कम, क्योंकि 8 बिलियन डॉलर ऐसा नहीं कि एक फंड खोला गया और उसमें 8 बिलियन डॉलर डाल दिए गए, तीन फेसेस में 8 बिलियन डॉलर रिलीज हुए। पहले फेज में 800 मिलियन डॉलर रिलीज हुए और इस 800 मिलियन डॉलर्स में से 2019 तक बांग्लादेश ने केवल 51% पैसा उठाया। मतलब कि लाइन ऑफ क्रेडिट ज्यादा 8 बिलियन डॉलर्स की है, लेकिन प्रोजेक्ट का जो इंप्लीमेंटेशन रेट है वो बहुत कम है। इसकी वजह क्या बताई जा रही है? इसकी पहली वजह तो ये बताई जा रही है कि भाई इंडिया की तरफ से रेड टेपिज्म। जब भी इस लाइन ऑफ क्रेडिट से पैसा निकालने की बात होती है तो इंडिया की तरफ से फाइल मूवमेंट धीमे हो जाता है, पैसों का रिलीज धीमा हो जाता है। दूसरा, जो भी प्रोजेक्ट के लिए लाइन ऑफ क्रेडिट से बांग्लादेश पैसा उठाता है अपने साइड पे, वो प्रोजेक्ट का इंप्लीमेंटेशन धीमा होता है। तो बांग्लादेश पैसा तो उठा लेता है पर प्रोजेक्ट वो धीमे धीमे बनाते हैं, तो ये एक प्रॉब्लम है। तो भले ही 800 मिलियन डॉलर का पहले फेज में, दूसरे फेज में 6.5 बिलियन डॉलर का टोटल 8 बिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट दे रखी है, लेकिन पहले 8 सालों में 2019 तक केवल लगभग 400 मिलियन डॉलर ही इस्तेमाल किए। तो 8 बिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट देने का फायदा ही क्या जब वो इस्तेमाल नहीं हो रही है। तो ये एक प्रॉब्लम है जिसको सॉल्व करने की जरूरत है। तो यहाँ पे क्या करना चाहिए कि अगर बांग्लादेश की तरफ से पैसे की रिक्वेस्ट आती है और अगर इंडिया ने लाइन ऑफ क्रेडिट दे रखी है तो पैसा जल्दी रिलीज करो। At the same time Bangladesh में उन प्रोजेक्ट्स का कंस्ट्रक्शन तेजी से होना चाहिए, वहां पे प्रोजेक्ट डिले नहीं होना चाहिए, नहीं तो इंडिया भी बोलेगा कि हम आपको पैसा दे रहे हैं, आप प्रोजेक्ट बनवा नहीं रहे हो, खुलेआम करप्शन कर रहे हो, तो कैसे काम चलेगा। तो दोनों तरफ से इश्यूज को रिजॉल्व करने की जरूरत है। प्लस कुछ और जगहों पे यहाँ पे पोटेंशियल है, स्कोप है एसोसिएशन का। बांग्लादेश से बहुत सारे टूरिस्ट इंडिया में घूमने आते हैं, कहीं ना कहीं इंडिया से भी बांग्लादेश में जाते हैं, बट बांग्लादेश से इंडिया में थोड़े ज्यादा आते हैं। अगर आप बात करो 2017 में इंडिया में टोटल जितने टूरिस्ट आए, ओवरऑल वेस्टर्न यूरोप से इंडिया में जितने टूरिस्ट आए थे उससे ज्यादा तो बांग्लादेश में आए। ठीक है, मतलब कि 1 in every 5 tourist being a Bangladeshi, मतलब इंडिया में अगर 5 टूरिस्ट आए तो एक बांग्लादेशी, मतलब 20% टूरिस्ट इंडिया में बांग्लादेशी हैं। फिर अगर आप बात करो इंटरनेशनल मेडिकल पेशेंट्स जो है ना इंडिया के, 35% बांग्लादेश से आते हैं, और हमारे मेडिकल टूरिज्म का जो रेवेन्यू है ना 50% से ज्यादा बांग्लादेश से आता है। तो इस रिस्पेक्ट में भी बांग्लादेश से बहुत सारा पैसा इंडिया में आ रहा है। तो आप कह सकते हो कि scope of relation between Bangladesh and India is quite high.
अब हम बात करते हैं कनेक्टिविटी बूस्ट की। क्या कनेक्शन है India-Bangladesh के बीच में? हालांकि एक बात यहाँ पे नहीं बोली गई है, इंडिया की तरफ से भी भाई ट्रेड का पोटेंशियल बहुत ज्यादा है, टूरिज्म का पोटेंशियल इनफैक्ट बहुत ज्यादा है। इंडिया की तरफ से भी बहुत सारे लोग बांग्लादेश जा सकते हैं घूमने के लिए। बट पॉइंट ये है कि इंडिया वालों को अगर घूमने का मौका मिलेगा तो वो भूटान, यूरोप वगैरह को ज्यादा प्रेफरेंस देंगे, एक बार को बांग्लादेश को कम प्रेफरेंस देंगे। लेकिन अगर किसी बांग्लादेश के लोगों को घूमने का मौका मिलेगा तो सबसे पहले वो इंडिया में आएंगे। क्यों? क्योंकि बांग्लादेश कौन-कौन सी कंट्रीज के साथ अपने बॉर्डर शेयर करता है? एक इंडिया के साथ, दूसरे म्यांमार के साथ। इंडिया म्यांमार में अगर वो डिसाइड करेंगे तो ऑब्वियसली बात है वो इंडिया में पहले आएंगे, और जिसके पास यूरोप जाने की औकात है वो यूरोप ही जाएगा, इंडिया नहीं आएगा। बट फिर भी ज्यादातर बांग्लादेशीज इंडिया ही घूमने आते हैं। फिर अगर बात की जाए तो भाई इंडिया और बांग्लादेश के बीच में कनेक्शंस भी अच्छे हो गए। अब आप देखो एक डायरेक्ट बस सर्विस चलती है कोलकाता के बीच में और अगरतला के बीच में। अब आपको बांग्लादेश का नक्शा अगर ऐसा दिख रहा है तो चारों तरफ इंडिया है। अभी कलकत्ता से अगर यहां अगरतला पहुंचना है त्रिपुरा, तो या तो चिकन नेक कॉरिडोर में पूरा ऐसे घूम के जाओ तो 1650 किलोमीटर का डिस्टेंस, या सीधे बांग्लादेश की टेरिटरी से बस से होते हुए जाओ तो सिर्फ 500 किलोमीटर का डिस्टेंस है। तो कहीं ना कहीं इस बस सर्विस को चलाने के लिए बांग्लादेश ने अपनी जमीन का एक्सेस दिया इंडिया को। तो अब सीधी बसें चलती हैं कलकत्ता से लेकर अगरतला की, अगरतला से लेकर कलकत्ता की, जो कि सिर्फ 500 किलोमीटर का डिस्टेंस तय करती हैं। 1650 किलोमीटर पूरा चिकन नेक कॉरिडोर कवर नहीं करना पड़ता है। फिर दोनों कंट्रीज के बीच में 3 पैसेंजर और फ्रेट रेलवे सर्विसेज ऑलरेडी चल रही हैं। ओके, और भी बहुत सारे रूट्स अभी के लिए बन रहे हैं। एक रिसेंटली 1.9 किलोमीटर लंबा ब्रिज बना है मैत्री सेतु नाम का, जिसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेट किया। इंडिया में सबरूम नाम की जगह को बांग्लादेश में रामगढ़ नाम की जगह से जोड़ता है। करंट अफेयर्स में मैंने इस पर्टिकुलर न्यूज को कवर भी किया था। प्लस हमारे नॉर्थ ईस्ट रीजन की कनेक्टिविटी बनाने में भी बांग्लादेश का एक बहुत बड़ा रोल है। अगर आप बात करो तो बांग्लादेश जो हमारे नॉर्थ ईस्ट के लैंडलॉक स्टेट्स हैं, कौन-कौन से लैंडलॉक स्टेट्स हैं, तो मेघालय हो गया भाई आपका, आसाम हो गया, तो त्रिपुरा हो गया, इस प्रकार के जो स्टेट्स हैं हमारे नॉर्थ ईस्ट के, उनको सी पोर्ट्स का एक्सेस कराता है कौन? बांग्लादेश। तो बांग्लादेश की जो मोंगला और चाटोग्राम, जिसको आप चिट्टागोंग भी बोलते हो, ये जो सी पोर्ट्स हैं, ठीक है ना, यहां पे आप देखो Bangladesh allows the shipment of goods from its Mongla and Chattogram sea ports. तो सी पोर्ट पे सामान आया, फिर वो रेड, रोल और वाटर वे के थ्रू अगरतला त्रिपुरा तक पहुंचाया गया अखूड़ा के द्वारा, दावकी मेघालय तक पहुंचाया गया तामाबिल के द्वारा, सुतरकंदी आसाम तक पहुंचाया गया शियोला के द्वारा, और सिरमंतपुर त्रिपुरा तक पहुंचाया गया बिबीर बाजार के द्वारा। तो बांग्लादेश ऑब्वियस सी बात है हमारे त्रिपुरा, आसाम और ये जो मेघालय जैसे स्टेट्स हैं जो कि लैंड लॉक हैं, इनको समुंदर का एक्सेस प्रोवाइड करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगर आप देखो तो आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, इनको भाई ओपन वाटर रूट, देखिए समुंदर से पानी बांग्लादेश तक पहुंच गया, बांग्लादेश के बाद वाटरवे के थ्रू, रोड्स के थ्रू या रेल के थ्रू पानी इन स्टेट्स तक पहुंचेगा। वो डिपेंड करता है कि भाई कौन सा रूट है, क्या सामान है, इन सब चीजों पे बातें डिपेंड करती हैं। बट कहीं ना कहीं हमारे जो लैंडलॉक स्टेट्स हैं नॉर्थ ईस्ट के, उनको एक्सेस मिला है समुंदर का, ट्रेड का बांग्लादेश के थ्रू।
फिर कहीं ना कहीं India-Bangladesh के बीच में जो अनरिजॉल्व तीस्ता का इशू है, ये एक बहुत बड़ा इशू बन के सामने आया। 2020 में देखा कि बहुत सारी बॉर्डर शूटिंग्स हुई हैं बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के द्वारा, सिविलियंस के ऊपर गोलियां चलाई गई। ये वो सिविलियंस थे जो कैटल ट्रेडर्स थे। ये जो इलीगल कैटल ट्रेडर्स वाला मुद्दा है, इसको लेके बांग्लादेश का एक अलग स्टैंड है, इंडिया का एक अलग स्टैंड है। कहीं ना कहीं इंडिया ने इन सब चीजों को जस्टिफाई भी किया। देखिए, India-Bangladesh के रिस्पेक्ट में अगर बात की जाए तो अगर आप इलीगल कैटल स्मगलिंग वाले इशू को समझना चाहते हो, इसमें सीबीआई की क्या प्रोब हुई, कैसे बांग्लादेश और वेस्ट बंगाल के बॉर्डर पे इस प्रकार की कैटल स्मगलिंग को एग्जीक्यूट किया जाता है, उसके लिए मैंने एक अलग वीडियो बना रखी है। तो illegal cattle smuggling in West Bengal, मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए। CBI probe in cow smuggling, मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको ये पर्टिकुलर वीडियो मिल जाएगी। ये इसका थंबनेल है। दूसरा, India-Bangladesh के रिलेशंस पे मैं ऑलरेडी कई वीडियोस बना, एक वीडियो ये वाली बना चुका हूं। वैसे तो बहुत सी वीडियोस में मैंने India-Bangladesh के बारे में बात की, बट इस एक पर्टिकुलर वीडियो में इंडिया और बांग्लादेश के अच्छे रिश्ते क्या हैं, इनके पेंडिंग इश्यूज क्या हैं, इनके बारे में बात की। हालांकि वो बहुत सारे पेंडिंग इश्यूज मैं इस पर्टिकुलर वीडियो में भी आपको बता ही रहा हूं। तो वापस आते हैं, कैटल ट्रेडर्स के ऊपर हमारे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के जो जवान है वो अक्सर कर गोलियां चला देते हैं, कैटल ट्रेडर्स की मृत्यु हो जाती है। जो India-Bangladesh बॉर्डर पे स्मगलिंग होती है, इस स्मगलिंग को रोकते हुए कभी ना कभी किलिंग्स हो जाती हैं और इन किलिंग्स को रिसेंटली हमारी सरकार के द्वारा कहीं ना कहीं जस्टिफाई भी किया गया। सरकार के द्वारा सीधे सीधे जस्टिफाई तो नहीं किया गया, बट सरकार ये बोलती है कि भाई इलीगल एक्टिविटी होगी तो हम रोकेंगे ही रोकेंगे। इंडिया के जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, उन्होंने ढाका में क्या बोला, our shared objective should be no crime no death border, raises questions as to why killings. मतलब भले ही हमारे जयशंकर साहब ये बोल रहे हैं कि भाई कोई डेथ नहीं होनी चाहिए बॉर्डर पे, कोई क्राइम नहीं होना चाहिए, बट जयशंकर साहब ये भी बोल रहे हैं कि कोई क्राइम नहीं होना चाहिए और क्राइम के रोकने के लिए हमारी आर्म्ड फोर्सेस को पूरी आजादी दे रखी है। तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे आर्म्ड फोर्सेस अगर किसी को गोली मारती हैं तो इशू तो उठेगा ही उठेगा। प्लस India-Bangladesh relations में जो एक और बहुत बड़ा रोड़ा है वो है नेशनल रजिस्टर फॉर सिटीजन्स। ऐसा बोला जाता है कि बहुत से मुस्लिम लोग जो कि बांग्लादेश की तरफ से इंडिया में आ गए हैं वो national registration for register for citizen से बाहर निकल गए। अब क्या इन लोगों को वापस बांग्लादेश में भेजा जाएगा जबरदस्ती? ये एक बड़ी प्रॉब्लम होने वाली है। तो नेशनल रजिस्टर फॉर सिटीजन्स का जो इंप्लीमेंटेशन है वो बांग्लादेश सरकार के साथ इंडिया के रिश्ते को थोड़ा सा खराब कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे अगर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बेसिस पे जो हिंदू लोग आए हैं बांग्लादेश की तरफ से, उसको उनको अगर इंडिया की नागरिकता मिल जाती है और मुस्लिम्स को वापस भेजा जाता है तो भी प्रॉब्लम है। अगर हिंदू मुस्लिम्स दोनों को बांग्लादेश वापस भेजा जाता है तो भी प्रॉब्लम है, क्योंकि कहीं ना कहीं बांग्लादेश में भी आज़ादी ज़्यादा है और जो लोग एक बार बांग्लादेश से बाहर निकल गए उसको वापस बांग्लादेश में लेना बांग्लादेश की सरकार को पसंद आएगा नहीं। ये भी एक प्रॉब्लम है, एक पेंडिंग इशू है India-Bangladesh के बीच में। उसके बाद अगर आप बात करो तो भाई ओवरऑल हमारे नेबरहुड में अगर आप इंडिया की पॉलिसी देखो तो श्रीलंका, नेपाल और मालदीव्स, यहाँ पे चाइना का जो इंटरफेरेंस है वो बहुत ज्यादा हो गया है और कहीं ना कहीं कंट्री चाइना की तरफ टिल्ट हो रही है। थोड़ी बहुत अगर आप बात करो बांग्लादेश की, वो भी चाइना की तरफ टिल्ट है। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन ये है कि चाइना ने बहुत मैसिव ट्रेड इंफ्रास्ट्रक्चर और डिफेंस इन्वेस्टमेंट्स किए हैं इन कंट्रीज में। काफी पैसा खत्म किया है चाइना ने इन कंट्रीज में, और इस पैसे के चलते भाई देखिए, पैसा एक ऐसी चीज होती है जो अच्छे अच्छे लोगों के ईमान धर्म को बदल देती है। यहां पे मैं एक पॉइंट बोलूंगा कि इंडिया की कैपेबिलिटी थोड़ी लिमिटेड हो जाती है। ये बात चाइना भी जानता है, ये कंट्रीज भी जानती है। पैसे की भूख बहुत बड़ी होती है। इन कंट्रीज को जब चाइना से पैसा मिलता है, मल्टी मतलब मल्टीलेटरल प्रोजेक्ट्स मिलते हैं, बड़ा बड़ा इन्वेस्टमेंट आता है चाइना से, तो इन कंट्रीज की इकोनॉमी को एक पुश मिलता है, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलता है। तो ये लोग क्या करते हैं कि हाँ भाई चाइना के इन्वेस्टमेंट्स को आने दो, चाइना के साथ दोस्ती बढ़ाओ। चाइना के साथ एक लिमिट से ज्यादा अगर आप दोस्ती बढ़ाओगे तो वो इंडिया के लिए स्ट्रेटेजिकली अच्छा नहीं है, ये भी एक प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे इंडिया के सामने चाइना के रिस्पेक्ट में बहुत बड़ा फ्रंट आके खड़ा है। और चाइना की जो इंटरफेरेंस है वो इस हद तक दिखाई कि एक भूटान जो कि एक बहुत बड़ा पार्टनर है इंडिया का, उसने भी अपने आप को पुल आउट कर लिया बीबीआईएन मोटर व्हीकल एग्रीमेंट से। हालांकि भूटान ने वजह यहाँ पे ये दी थी कि इस मोटर व्हीकल एग्रीमेंट के चलते भूटान में पॉल्यूशन हो सकता है और ये लोग पॉल्यूशन फ्री कंट्री रखना चाहते हैं, अपने आप हैप्पीनेस इंडेक्स को ज्यादा रखना चाहते हैं, बट कहीं ना कहीं चाइना का इंटरफेरेंस भी बताया जा रहा है। बांग्लादेश भी एक ऐसी कंट्री है जहां पे चाइना का एक्सेसिव इकोनॉमिक और डिफेंस रिलेशन है। जो चेकबुक डिप्लोमेसी है ना चाइना की, उसको कहीं ना कहीं इंडिया को काउंटर करने की जरूरत है, और जो भी इंडिया के लिमिटेड मीन्स है इंडिया काउंटर करने की कोशिश कर ही रहा है। तो यहाँ पे India-Bangladesh के रिलेशंस में क्या-क्या की पॉइंट्स है, कैसे चाइना इंटरफेयर कर रहा है, क्या-क्या आगे आने वाला स्कोप है और क्या-क्या यहाँ पे पेंडिंग इश्यूज है, इसके बारे में हमने थोड़ी बहुत जानकारी ब्रीफ में यहाँ पे ली है। ठीक है, अगले आर्टिकल पे चलते हैं। An unequal providence modified tax provisions on pension fund income discriminates against non governmental employees. Finance act जो आया 2021 का, उसमें 127 अमेंडमेंट्स प्रपोज किए गए। उसमें एक अमेंडमेंट ये था कि अगर किसी इंडिविजुअल के सालाना पीएफ कंट्रीब्यूशन, मतलब उसने जितना पैसा पीएफ कंट्रीब्यूशन में डाला है, अगर वो 2.5 लाख रुपए से ज्यादा है तो इस पैसे पे जो भी कमाई होगी उस पर्टिकुलर पर्सन की, उसके ऊपर टैक्स लिया जाएगा। अगर 2.5 लाख से कम है तो जो कमाई होगी उसके ऊपर टैक्स नहीं लिया जाएगा। ओके, अब आपको दो चीजें यहां पे समझनी पड़ेंगी। एक तो जब भी आप में से अगर कोई सैलरीड होगा तो उसको ये बात पता होगी, नहीं सैलरीड होगा तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपने मान लीजिए साल के 10 लाख रुपए कमाए, अभी इस 10 लाख रुपए में अगर आप 1.5 लाख रुपए पीपीएफ या एनपीएफ जैसी, एनपीएस जैसी स्कीमों में डाल देते हो 1.5 लाख तक, तो इस 1.5 लाख रुपए को टैक्सेबल इनकम में काउंट नहीं किया जाएगा, मतलब इस 1.5 लाख रुपए पे टैक्स नहीं लिया जाएगा। ये हमारे देश में आप कह सकते हो एक नियम है। इससे क्या होता है, इससे सेविंग प्रमोट होती है कि अगर आप 1.5 लाख रुपए तक सेव कर रहे हो तो सरकार टैक्स नहीं लेगी।
अब इसके साथ अगर आप इस पर्टिकुलर प्रोविजन को देखो कि भाई ढाई लाख रुपए, मतलब कि सालाना अगर आपने पीएफ में ढाई लाख रुपए से ज्यादा डाले तो इसके ऊपर जो भी कमाई होगी उसके ऊपर इनकम टैक्स लगेगा। आप समझिए, अगर आप ढाई लाख रुपए तक अपने एनपीएस में, पीपीएफ में डाल रहे हो तो डेढ़ लाख तक तो टैक्स डिडक्टेबल है, जो एक्स्ट्रा एक लाख आपने डाले ना उसके ऊपर आपको सरकार को टैक्स देना पड़ेगा। मतलब दस लाख में से अगर आप डेढ़ लाख तक डालते हैं इस पीएफ, पीएफ में तो आपका टैक्स नहीं करता, बट अगर आप ढाई लाख तक डाल रहे हो तो एग्जेम्पशन डेढ़ लाख का ही मिलेगा, एक एक्स्ट्रा, एक लाख पे एक्स्ट्रा आपको टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन वो तो आप सरकार को टैक्स दे ही रहे हो अपनी कमाई का। जो ढाई लाख आपने इन्वेस्ट किया ज्यादा, उसके ऊपर जो कमाई हुई इंटरेस्ट इनकम, उसके ऊपर आप टैक्स देना पड़ेगा। ये प्रॉब्लमेटिक चीज बताई जा रही है यहाँ पे। जब फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने इस बिल को इंट्रोड्यूस किया था तो बहुत सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने सवाल पूछा था कि भाई ये स्कीम आप क्यों लेके आ रहे हो, अरे ढाई लाख को लिमिट क्यों रख रहे हो, कोई ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करना चाहता है तो क्या प्रॉब्लम है आपको। तो यहाँ पे निर्मला सीतारमन जी ने क्या बोला कि देखिए ढाई लाख वाली कैटेगरी में 93% प्रोविडेंट फंड के अकाउंट होल्डर्स आ जाते हैं। मतलब यहाँ पे निर्मला सीतारमन जी का ये बोलना है कि जितने भी पीएफ अकाउंट होल्डर्स हैं उसमें तिरानवे परसेंट ढाई लाख रुपए से ज्यादा पैसा इन्वेस्ट नहीं करते हैं पीएफ में। जो लोग ढाई लाख से ज्यादा पैसा पीएफ में इन्वेस्ट कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं स्कीम को अब्यूज कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं इस स्कीम के बेसिस पे जो भी अपनी इंटरेस्ट इनकम है उसके ऊपर टैक्स नहीं देना चाहते हैं। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं किसके द्वारा, निर्मला सीतारमन जी के द्वारा। हालाँकि निर्मला सीतारमन जी ने यह भी बोला है कि भाई अगर आपके एनुअल कंट्रीब्यूशंस पांच लाख रुपए तक के हैं और आपका एम्प्लॉयर आपके रिटायरमेंट फंड अकाउंट में एक भी रुपया नहीं डालता है तो भी आपको आपकी इंटरेस्ट इनकम पे टैक्स नहीं देना है। तो दो नियम हो गए यहाँ पे, एक तो आप ढाई लाख रुपए तक अगर पीएफ में कंट्रीब्यूट कर रहे हो तो उसकी इंटरेस्ट इनकम पे आपको टैक्स नहीं देना है। दूसरा, आप पांच लाख रुपए तक प्रोविडेंट फंड में अपने डाल रहे हो और उसके साथ एक कंडीशन और लगा दी गई कि जो आपका एम्प्लॉयर है जिसने आपको नौकरी दी है वो आपके रिटायर फंड में एक भी रुपया नहीं डाल रहा है, तो ऐसे केसेस में आप अपने पीएफ में पांच लाख रुपए तक सालाना डाल सकते हो, हम टैक्स नहीं लेंगे। अब यहां पे बताया जा रहा है कि ये चीज जो सीनियर गवर्नमेंट सर्वेंट्स है उनके फेवर में जा रही है। वो लोग जिन्होंने गवर्नमेंट सर्विस को 2004 से पहले ज्वाइन किया, जो कि एनपीएस बेनिफिट में नहीं आते, जो कि जीपीएफ बेनिफिट में आते हैं, उनके पैसे में या तो जीपीएफ में जाते हैं, उनको पेंशन का बेनिफिट मिलता है, मतलब सरकार महीने में उनके रिटायरमेंट अकाउंट में कुछ नहीं डालती। तो 2004 से पहले जिन्होंने गवर्नमेंट सर्विस ज्वाइन कर रखी है, जो अभी भी पेंशन स्कीम के अंदर आते हैं, जो जीपीएफ अकाउंट है जिनके पास, जिनके पास एनपीएस स्कीम नहीं है, उन लोगों के पास ये लेवरेज आ जाता है। क्योंकि उन लोग के रिटायरमेंट अकाउंट में सरकार एक भी पैसा महीने का डाल नहीं रही है, तो वो लोग अगर पांच लाख रुपए तक इन्वेस्ट करते हैं प्रोविडेंट फंड में, तो पांच लाख रुपए तक की इंटरेस्ट इनकम पे उनको कोई टैक्स नहीं देना है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि ये जो स्कीम बेनिफिट है ये बहुत लिमिटेड लोगों को मिल रहा है, उन सीनियर गवर्नमेंट सर्वेंट्स को मिल रहा है जो 2004 से पहले सर्विस ज्वाइन कर चुके हैं, जो जीपीएफ स्कीम में आते हैं, एनपीएस में नहीं आते। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यह है कि ये जो स्कीम बेनिफिट है ये बहुत एक छोटे तबके को मिल रहा है। आज की डेट में क्या है, आज की डेट में ज्यादातर जो एम्प्लॉयर्स हैं वो रिटायरमेंट फंड में पैसा डालते हैं, चाहे आप सरकार में चले जाओ, चाहे आप किसी प्राइवेट कंपनी में जॉब करने के लिए चले जाओ। अगर आप देखो तो क्या लिखा गया, स्टैट्यूटरी वेज लिमिट ऑफ पंद्रह हजार रुपए एक महीना। एक एम्प्लॉयर अपने अकाउंट में पंद्रह हजार रुपए महीने तक इन्वेस्टमेंट कर सकता है और सरकार के पास जो मैक्सिमम लायबिलिटी है उसके पीएफ अकाउंट में महीने का पैसा डालने की या एनपीएस अकाउंट में महीने का पैसा डालने की, वो है पंद्रह हजार रुपए प्रति महीना। अगर पंद्रह हजार रुपए प्रति महीना से ज्यादा एक एम्प्लॉय अपने पीएफ अकाउंट में डालता है तो उतना सरकार डालने के लिए लायबल नहीं है। बेसिकली सरकार कितना पैसा डालेगी, लगभग 24% ऑफ योर बेसिक पे, ऐसा कहा गया। हालांकि ये जो नए वेज रूल्स आए हैं यहाँ पे प्राइवेट एम्प्लॉयर्स को ये बोला गया है कि भाई जो भी कॉस्ट टू कंपनी है उसका 50% आप डालो पीएफ में, उसके बारे में थोड़ी देर में आता है। तो यहां पे देखिए, सरकार, अगर आप प्राइवेट कंपनी की बात करो या फिर आप ये अगर आप गवर्नमेंट की बात करो, आप चाहे आप प्राइवेट कंपनी की बात करो, कहीं ना कहीं पंद्रह हजार रुपए तक की लिमिट है। मतलब जो भी सरकार है या जो भी प्राइवेट कंपनी है वो मैक्सिमम पंद्रह हजार रुपए तक महीने लोगों के प्रोविडेंट में पैसा डालना उनकी लायबिलिटी, उसके बाद वो चाहें तो ना डालें। एक एम्प्लॉय अगर अपने एनपीएस में या पीएफ में पैसा डालना चाहता है पंद्रह हजार रुपए प्रति महीने से ज्यादा, तो वो डाल सकता है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं, उसको रिबेट केवल डेढ़ लाख तक की मिलेगी। आप समझिए यहां पे बात को, एक बात यहां बोली जा रही है कि तीन चार चीजों को यहां पे आपको समझ के देखना है। डेढ़ लाख रुपए तक आप मैक्सिमम इन्वेस्ट कर सकते हो अपने पीपीएफ में या पीएफ में। डेढ़ लाख से ज्यादा इन्वेस्ट करोगे तो जितना एक्स्ट्रा इन्वेस्ट किया वो आपकी टैक्सेबल इनकम होगी, वो नॉन टैक्सेबल नहीं होगी। डेढ़ लाख तक आपकी इनकम नॉन टैक्सेबल, मतलब डेढ़ लाख तक की इन्वेस्ट पे टैक्स नहीं लगाया जाता, उसके ऊपर जो इन्वेस्टमेंट किया उसके ऊपर टैक्स लगाया जाएगा। ठीक है भाई। उसके बाद बात की जाए ढाई लाख रुपए से ज्यादा का अगर आपने कंट्रीब्यूशन किया है तो उसकी इंटरेस्ट इनकम पे आपको टैक्स देना पड़ेगा। अब हो ये रहा है यहां पे जो नया वेजेस कोड आया है ये क्या बोलता है, it will compel employers to pay higher EPF contribution by linking them to at least half of their total pay on a cost to company basis rather than 24% of the basic pay presently. यानी अभी के लिए जो एम्प्लॉयर से जो नौकरी देते हैं लोगों को, जितने भी बेसिक पे वो देते हैं अपने एम्प्लॉयज को, उस बेसिक पे का 24% उनको उनके ईपीएफ फंड में डालना पड़ता है, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में। जो नया वेजेस कोड बिल है वहां पे एम्प्लॉयर से बोला जा रहा है कि भाई जो भी तुम्हारी कॉस्ट टू कंपनी है एक पर्टिकुलर पर्सन को हायर करने में, उसका कम से कम 50% तुम उनके एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में डालो।
अभी ऐसे केसेस में जिनकी सैलरी थोड़ी भी ज्यादा है वहां पे एम्प्लॉयर सीधे सीधे एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में पैसा डालेगा। अभी एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में तुम जबरदस्ती एम्प्लॉयर से पैसा पड़वा रहे हो और एट द सेम टाइम तुम क्या बोल रहे हो कि भाई ढाई लाख रुपए से ज्यादा अगर तुमने पीएफ में या एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में डाल रखे हैं तो उससे ज्यादा डाला है, उसके ऊपर जो इंटरेस्ट इनकम होगी उस पर टैक्स देना पड़ेगा। समझ गए आप बात को? यहाँ पे यहाँ पे या तो एक आप कह सकते हो कॉन्ट्रडिक्शन हो रहा है या फिर यहाँ पे एक प्रॉपर अप्रोच है ज्यादा टैक्स करने की। क्योंकि एक तरफ अगर आप लोगों को यह बोल रहे हो कि भाई ढाई लाख रुपया आप मैक्सिमम एक साल में इन्वेस्ट कर सकते हैं, अगर इससे ज्यादा इन्वेस्ट करते हैं तो जो भी इंटरेस्ट इनकम होगी टैक्स देना पड़ेगा। चलिए बात समझ में आई। लेकिन एट द सेम टाइम आप नए वेजेस कोड में एम्प्लॉयर्स को बोल रहे हो कि एम्प्लॉयज की बेसिक सैलरी का 50% उनके ईपीएफ में डालो, तो अगर 50% ईपीएफ में डलेगा तो ऑब्वियस सी बात है ईपीएफ में सालाना ढाई लाख रुपए से ज्यादा ही जाएगा। तो इसका मतलब यह है कि उस ईपीएफ के ऊपर जो इंटरेस्ट इनकम होगी उस पर आप टैक्स वसूलना चाहते हो, ये बात बोल रही है सरकार। तो कहीं ना कहीं सरकार का ये जो स्टेप है, या तो सरकार ने जल्दी जल्दी में ले लिया, ज्यादा सोचा नहीं है, या फिर सरकार ने जबरदस्ती सोच समझ के स्टेप लिया है ताकि आगे आने वाले समय में लोगों की प्रोविडेंट फंड की जो इनकम है उस पर जो इंटरेस्ट आता है उस पर टैक्स वसूला जा सके। तो ये एक प्रॉब्लमेटिक चीज है यहाँ पे। ये आखिरी आर्टिकल आज का, faster sooner, India has the wherewithal to accelerate, sharply accelerate dairy vaccination rate. देखिए तीन हफ्ते हो चुके हैं इंडिया का second phase of mass vaccination programme शुरू हुए और अब यह बोला गया है कि भाई देखिए 60 साल से ज्यादा के जो लोग थे उनको तो वैक्सीनेशन दी जा रही थी, 45 साल से ज्यादा के जो लोग थे उनको जब बीमारी थी तो वैक्सीन देना अलाउड था, लेकिन अब यहाँ पे एक कोर्स करेक्शन किया गया है और कुछ कुछ यूके के जैसा कर दिया गया है। यूके के मॉडल ऑफ वैक्सीनेशन में क्या है कि आप अगर एक पर्टिकुलर एज से ज्यादा हो तो आपको वैक्सीन मिल जाएगी इरिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट आपको बीमारी है या नहीं है। उसी प्रकार से इंडिया में अब अगर कोई 45 साल से ज्यादा का है तो उसको कोई बीमारी है या नहीं है इससे फर्क नहीं पड़ता, उसको वैक्सीन मिल जाएगी। उसका एक रीजन यह भी बताया जा रहा है कि रिसेंटली पिछले कुछ दिनों में आपने देखा है कि इंडिया में कोरोना का केस एकदम से बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। तो चूंकि कोरोना के केस एकदम से बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं, इस प्रकार के स्टेप्स यहां पे लेने की जरूरत है। अब प्रॉब्लम यहां पे यह है, देखिए 45 साल से ज्यादा वाली जो लोगों को परमिशन दी गई थी वैक्सीनेशन लेने की कोमॉर्बिडिटीज की लिस्ट के साथ, इसमें एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यह है कि भाई जो कोमॉर्बिडिटी की बीमारियां लिख रखी हैं वो बीमारियां बहुत रिस्ट्रिक्टिव थी। देखिए नाना प्रकार की बीमारी हो सकती है लोगों को, तो जो लिस्ट ऑफ बीमारी के बेसिस पे आप कोविड नाइनटीन की वैक्सीनेशन क्लेम कर सकते थे अगर आप 45 साल से ज्यादा हो गए, उस बीमारी की लिस्ट बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्टिव थी, हाईली रिस्ट्रिक्टिव। प्लस उसमें जो बीमारियां थी वो मल्टीपल कोमॉर्बिडिटीज की बात कर रहा है, that too of severe nature. और अगर आपको वैक्सीनेशन चाहिए, आपको कोई कोमॉर्बिडिटी है तो पहले मेडिकल सर्टिफिकेट लेके आओ। अब दैट इज प्रॉब्लम। सबसे पहली बात तो यह है कि मेडिकल सर्टिफिकेट लेके आओ वैक्सीनेशन कराने के लिए, ये एक एडिशनल बर्डन डालता है उस पर्टिकुलर इंसान के ऊपर जो वैक्सीनेशन लेना चाहता है। दूसरी बात, ज्यादातर लोग जो गांव के इलाकों में रहते हैं, रूरल इलाकों में रहते हैं, उनको कभी-कभी ये पता ही नहीं होता है कि उनको कोई डिजीज है।
तो ऐसे केसेस में जब उनको ये पता ही नहीं कि वो डिजीज है, वो गए नहीं इलाज कराने के लिए अपना, तो ऐसे केसेस में वैक्सीन कहाँ से ले, मतलब एक कोमॉर्बिडिटी का सर्टिफिकेट कहाँ से लेके आए वैक्सीन के लिए? समझ गया बात को? तो यहाँ पे बस यही बोला जा रहा है कि चूँकि वैक्सीन एक टूल है टू प्रमोट हेल्थ इक्विटी, किसी भी प्रकार के आर्टिफिशियल बैरियर को हटा देना है कोरोना के इस कर्ज को खत्म करने के लिए। चूँकि आज की डेट में बहुत सारे स्टेट्स में फिर से सर्ज हो रहा है कोरोना के केसेस का, कहीं ना कहीं ये एक्सपेक्टेड था कि एक समय पे सर्ज आएगा ही आएगा, तो इसके रिस्पेक्ट में 45 साल मतलब एज बैंड के बेसिस पे चीजों को करना यहाँ पे सरकार का सही स्टेप है। 45 साल से ज्यादा के हो सीधे जाके वैक्सीनेशन लो, किसी भी प्रकार का कोई रजिस्ट्रेशन, किसी भी प्रकार का कोई कोमॉर्बिडिटी दिखाने की जरूरत नहीं है। हालाँकि इंडिया में रजिस्ट्रेशन दिखाने की जरूरत है। अब इंडिया में अब तक ये जो दो वैक्सीन हैं जिनको एडमिनिस्टर किया जा रहा है, इसको नहीं लिया जा रहा है, इसके लिए हेजिटेंसी है। ये भी एक वजह बताई गई है कि लोग ज्यादा वैक्सीनेट नहीं करा रहे हैं अपने आप को। 25 फरवरी को 0.8 मिलियन लोगों को वैक्सीन दी गई, मतलब 8 लाख लोगों को वैक्सीन दी गई। सेकेंड फेज शुरू होने से पहले जो सबसे बड़ा नंबर था एक दिन में वैक्सीन देने का, वो था 8 लाख, जो कि 25 फरवरी को हुआ। अब यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि एकदम से आप जो लोग जिनको वैक्सीन देनी है उनके नंबर को बढ़ा रहे हो, तो क्या हमारे पास उतनी वैक्सीन है? देखिए, कहीं ना कहीं ये बात तो है कि कोविशील्ड की वैक्सीन धीरे धीरे लिमिटेड हो रही है, क्योंकि हम एक्सपोर्ट भी बहुत कर रहे हैं। तो ऐसे केसेस में कोविशील्ड की जो दो डोजेस आप देते हो उनके बीच का अगर आप टाइम पीरियड बढ़ा देते हो तो आप वैक्सीन शॉर्टेज को भी कहीं ना कहीं एड्रेस कर सकते हो। अगर आप देखो, the seven day rolling average cross two million doses per day only in the last couple of days. मतलब पिछले दो दिनों में यह देखा जा रहा है कि ऑन एन एवरेज दिन में 20 लाख से ज्यादा डोजेस दी जा रही है। अच्छी बात है। 24 मार्च तक देखा जाए तो 5 करोड़ से ज्यादा डोजेस एडमिनिस्टर करी जा चुकी हैं। तो भले ही 5 करोड़ आपको ज्यादा लगे, बट कहीं ना कहीं this amounts to 4 doses per 100 people. ठीक है ना भाई, मतलब 4 डोजेस पर 100 पीपल, मतलब 25 लोगों पे एक डोज। तो 5 करोड़ डोजेस दी गई, तो ऑब्वियसली बात है हमारी आबादी कितनी मानी जा रही है, लगभग 125 करोड़। समझ गया बात को। फिर यहाँ पे यह भी बोला जा रहा है कि प्राइवेट सेक्टर के हॉस्पिटल्स को यहाँ पे इन्वॉल्व किया गया। प्राइवेट सेक्टर से बोला गया कि ठीक है भाई, आप अपने यहाँ पे भी वैक्सीनेशन कर सकते हो, लेकिन कहीं ना कहीं प्राइवेट सेक्टर यहाँ पे बहुत ज्यादा पार्टिसिपेशन नहीं दिखा रहा है वैक्सीनेशन के प्रोसेस में। हो सकता है कि भाई उनको उतना कॉमर्शियल बेनिफिट ना हो रहा हो, इसलिए वो पार्टिसिपेशन ना दिखा रहे हो। यहाँ पे कुछ और चीजें भी हैं, कहीं ना कहीं वैक्सीनेशन का जो पेस है वो अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग रेट पे, कुछ जगहों पे तेजी से वैक्सीनेशन हो रहा है, कुछ जगहों पे वैक्सीनेशन बहुत धीमे-धीमे हो रहा है। तो स्टेट्स का जो इंथुजियाज्म है वैक्सीन की तरफ वो कहीं ना कहीं कम नजर आ रहा है। दूसरी बात, हमारे देश में यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम से काफी अलग है कोविड नाइनटीन का वैक्सीनेशन। कोविड नाइनटीन के वैक्सीनेशन में ऑब्वियसली बात है एडल्ट्स को वैक्सीनेशन दी जा रही है, हमें डेली वैक्सीनेशन रेट को तेज करने की जरूरत है, एक्सेलरेट करने की जरूरत है, यहाँ पे टारगेट्स बनाने की जरूरत है, यहाँ पे अवेयरनेस बिल्डिंग एक्सरसाइज लाने की जरूरत है, वैक्सीन सेफ्टी के बारे में अवेयरनेस लाने की जरूरत है, वैक्सीन साइट्स के बारे में लोगों को बताने की जरूरत है, और परमिशन फॉर वॉक इन, मतलब कि आज की डेट में कोविड नाइनटीन टेस्ट के लिए आप ज्यादातर जगहों पे वॉक इन कर जाओ, आपका टेस्ट हो जाएगा, ये बात यहाँ पे बोली गई है, ठीक है। लेकिन कोविड नाइनटीन ये वैक्सीनेशन में वो नहीं है वॉक इन, आपको टेस्ट कराना तो वॉक इन है, आप कहीं पे भी जाओ टेस्ट कराओ आ जाओ ज्यादातर जगहों पे, लेकिन वैक्सीनेशन चाहिए तो पहले आपको कोविन ऐप पे रजिस्टर करना पड़ेगा। तो भैया कोविन ऐप की भी यहाँ पे बहुत ज्यादा निंदा की जा रही है। कोविन ऐप ने उन लोगों के लिए वैक्सीनेशन प्रोसेस मुश्किल कर दिया जो कि डिजिटली एजुकेटेड नहीं है, जो कि ऐप वगैरह चलाना नहीं जानते, जिनके पास स्मार्टफोन नहीं, तो इस प्रकार के लोग भी इस पब्लिक हेल्थ इनिशिएटिव से दूर हो गए, ठीक है। तो कोविन प्लेटफॉर्म के ऊपर एक्सेसिव डिपेंडेंस, एक्सेसिव रिलायंस को भी यहाँ पे क्रिटिसाइज किया जा रहा है। फिर बताया जा रहा है lack of micro planning and outreach activities, मतलब माइक्रो लेवल पे सरकार ने प्लानिंग नहीं की है और लोगों के प्रति सरकार आउटरीच नहीं दिखा रही, मतलब लोगों पे जा जाके बोलना कि भाई आओ वैक्सीनेशन करा लो, आओ वैक्सीनेशन करा लो, ये चीज सरकार नहीं कर रही है। कहीं ना कहीं there is a case for reaching out to people, लोगों के पास जाके उनको पहुंच के उनको अवेयरनेस दे के उनसे बोलना कि भाई आओ वैक्सीन कराओ, ये बहुत ज्यादा जरूरी है अगर आपको वैक्सीनेशन के प्रोसेस को दिखाना है। और उनको कॉन्फिडेंस दिलाने के लिए जो इनको पहले आपने वैक्सीनेशन दिलाई है उनसे बात भी करवा सकते हो, चूंकि आपके पास उन लोगों का डाटाबेस है जो लोग पहले वैक्सीनेशन करा के गए हैं, तो उनसे आप बात भी करा सकते हो लोगों की, ताकि लोगों के अंदर भी कॉन्फिडेंस आए कि हाँ भाई वैक्सीन लेके कोई नुकसान नहीं है। तो ये चीजें यहाँ पे बताई जा रही है। तो ये आज का एडिटोरियल डिस्कशन था, चार आर्टिकल्स डिस्कस करने में ठीक ठाक समय लग गया, बट I hope ये डिस्कशन आपके लिए सेंसफुल था और I hope आप कहीं ना कहीं इससे कुछ ना कुछ सीख पाए। Thank you for watching. आपके जो भी सजेशंस है they are most more than welcome. आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अपने सजेशंस बता सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो के बारे में बताएं, चैनल को भी शेयर करें और word of the mouth marketing करें। जो भी आपके दोस्त हैं आप उनको बता सकते हो कि इस चैनल को देखो, अच्छा लगेगा तो ही देखेंगे, ऑब्वियसली बात है, ज़बरदस्ती कोई है नहीं। Thank you for watching, good bye.